सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क ये उठता है कि बच्चे ये बोलते हैं कि सर 10th क्लास तो हमने पास कर ली, सर हमें सीबीएसई वाले प्रमोट भी कर दिया, ठीक है, इलेवंथ में सर हम कौन stream लें। अगर आप देखो, सबसे पहले बताता हूँ आपको कि मैथ्स, ठीक है, मैथ्स में बता रहा हूँ मैं आपको कि कहीं ऐसा तो नहीं आपके class 10th में, मान लो कि आपके class 10th में बहुत बढ़िया नंबर आ जाते हैं आपके मैथ्स में, तो इस बिहाफ पर आप मैथ्स तो नहीं लेने वाले इलेवेंथ क्लास में या ट्वेल्थ क्लास में। और ऐसे बहुत बच्चे भी होते हैं जिनके class 10th में मैथ्स में नंबर अच्छे नहीं भी आते, लेकिन फिर भी क्या है वो मैथ्स ले लेते हैं और मैथ्स में अच्छे नंबर ले आते हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ में। मैं अपना एग्जांपल लेता हूँ कि class 10th में मेरे मैथ्स में नंबर अच्छे नहीं थे, बट इलेवन ट्वेल्थ में बहुत मेहनत करी और बहुत अच्छे नंबर आए मेरे। रीज़न उसके पीछे क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि class 10th में मैथ्स में अच्छे नंबर आए हैं या नहीं है, तो कैसे आप अपने आप सेलेक्ट करें कि क्या मैं मैथ्स ले पाऊंगा या नहीं। ऐसा तो नहीं कि मेरी गर्लफ्रेंड ले रही है तो मुझे ही मैथ्स चाहिए, ऐसा तो नहीं कि मेरी जो क्रश है वो मैथ्स ले रही है तो मुझे भी लेना चाहिए। तो ये सब बातें ध्यान में रखकर ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि मेरा बेस्ट फ्रेंड मैथ्स ले रहा है तो मुझे भी लेनी है, ऐसा नहीं सोचना। पहले अपना लेवल देखना है कि क्या मैं ले पाऊंगा। अब वो लेवल चेक करना है। सबसे पहले क्लास 11 की वीडियो उठाओ, सबसे पहले क्लास 11 की मैथ्स की स्टार्टिंग के दो चैप्टर्स, चैप्टर 1 और चैप्टर 2, दो चैप्टर उठाओ, यूट्यूब पर वीडियो मिल जाएगी आपको आराम से। देखो कि क्या आपको समझ में आ रहा है। अरे चैप्टर 1 और 2 समझ में आ रहे हैं, लग रहा है कि यार मजा आ रहा है, बिल्कुल बहुत ईजी है, आराम से समझ में आ रहे हैं, तो आप पूरी तरह से एलिजिबल है class 10th में। जो आपके मार्क्स अच्छे आए हो मैथ्स में या नहीं है उससे मतलब नहीं है, मैथ्स आप ले पाओगे इलेवेंथ क्लास से बड़ी प्यार से, तो पक्का श्योरिटी आप बड़ी प्यार से इलेवेंथ क्लास मैथ्स ले लोगे। लेकिन अगर आपके मार्क्स भले ही अच्छा है मैथ्स में और चैप्टर 1 और 2 लगता है कि नहीं यार नहीं हो पा रही मैथ्स, हमसे नहीं हो पाई बिल्कुल भी, पूरी तरह से class 10th में मैथ्स ही होती है और इलेवेंथ में जो मैथ्स है पूरी डिफरेंट है मैथ्स, ये सब लग रहा है, तो नहीं लेना फिर मैथ्स, वरना क्या हो रहा आगे चलकर आपको बहुत डिफिकल्टी आने वाली है। तो इसलिए बता रहा हूं मैं आपको, ऐसे अपना लेवल आप चेक कर सकते हैं। एक तो ये तो बात हो रही है हमारी कि मैथ्स लेनी है नहीं लेनी, हमें बता दिया मैंने। अब ये डिसाइड करते हैं कि stream कौन सी लेनी है, क्या मुझे आर्ट्स लेनी चाहिए, क्या मुझे Commerce लेनी चाहिए, क्या मुझे Science लेनी चाहिए, Science में क्या लूँ, पीसीबी लूँ या पीसीएमबी लूँ, क्या लूँ, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क होता है। Commerce में विद मैथ लूँ या विदाउट मैथ्स लूँ, आर्ट्स की बात करें तो विद इक्वल लूँ या विदाउट इक्वल लूँ, क्या लूँ, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क होता है। इस पर बात करते हैं, समझिए क्या है क्या नहीं हमारा। सबसे पहले करना क्या आपको, जो हमारे आफ्टर ट्वेल्थ आपको करना क्या है, वो पता होना चाहिए। बहुत सारे बच्चे होते हैं, फिर नंबर स्टूडेंट केस होते हैं हमारे बहुत सारे, ठीक है। कोई बच्चे ऐसे होंगे जिनको पता है कि आफ्टर 12th मुझे ये करना है, कोई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता होता कि हमें नहीं करना आफ्टर 12th क्या है क्या नहीं है, और कोई बच्चे ऐसे होते हैं जो सब्जेक्ट्स लेने वाले हैं, उन्हें पता होता है कि हम ये सब्जेक्ट लेने वाले हैं। कोई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको नहीं पता होता सब्जेक्ट क्या है क्या नहीं है, बस ऐसे लेते हैं। उन्हें ये पता होता है कि आफ्टर 12th मुझे ये करना है, बट सब्जेक्ट क्या लेना है ये नहीं पता। कोई बच्चे ऐसे होते हैं उन्हें ये पता होता है कि मुझे Commerce लेनी है, आर्ट्स लेनी है, Science लेनी है, ये पक्का पता होता है, लेकिन मुझे आफ्टर 12th क्या करना है फ्यूचर में ये नहीं पता होता। और कोई बच्चे ऐसे होते हैं जो तीसरे केस में होते हैं, उन्हें ये पता होता है कि आफ्टर 12th मुझे यही करना है, सब्जेक्ट मुझे यही सिलेक्ट करना है, पहले से ही डिसाइड होता है। तो ये चीज बहुत बड़ी चीज होने वाली है। देखो मान लो फॉर एग्जांपल सीए की हम बात कर रहे हैं, सीए आपको पता है चार्टर्ड अकाउंटेंट की हम बात कर रहे हैं। इसमें क्या है, चाहे आपने आर्ट्स लियो, चाहे आपने Science लियो, चाहे आपने Commerce लियो, ठीक है, आप तीनों स्ट्रीम वाले बच्चे कर सकते हैं। यानी मुझे फ्यूचर में पता है, पहले इस केस के वन की बात करूं मैं आपको, मुझे फ्यूचर में पता है कि आफ्टर ट्वेल्थ में ये करना है, सब स्ट्रीम कोई भी लियो उससे मतलब नहीं है, उससे मुझे मतलब नहीं है, मुझे पता है सीए करना है भैया, मुझे सीए बनना है, सीए की बहुत मोटी सैलरी होती है, मुझे वो काम करना है। तो मतलब कि हमें सब्जेक्ट से मतलब नहीं है, हमें आफ्टर 12th ये करना है वो मतलब है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा कि जैसे आफ्टर 12th आपको मान लो सीए करना है, सीए में जो सब्जेक्ट्स आ रहे हैं आप वो एक बार चेक कर लेना। अगर आपका ड्रीम सेट है कि मुझे सीए करना है तो सीए में जो सब्जेक्ट्स आपके आ रहे हैं, जैसे मैथ्स आ रहा है, ठीक है, विदाउट मैथ्स वाला बच्चा भी सीए कर सकता है, लेकिन मैथ्स आ रहा है तो मैथ्स आप लो, इससे क्या है आपकी मैथ्स स्ट्रॉन्ग बनेगी, तो सीए क्लियर करने में बहुत अच्छे इजी रहेगा आपके लिए। इकोनॉमिक्स हो गया हमारा, अकाउंट्स हो गया, तो इन सब के लिए क्या है ऐसे सब्जेक्ट देखते हैं एनालाइज करना पड़ेगा। मान लो आपको क्या करना है, यूपीएससी करना है, यूपीएससी वाला बच्चा भी क्या है तीनों स्ट्रीम कर सकता है, आर्ट्स वाला भी, Science वाला भी और Commerce वाला भी, कुछ भी कोई बच्चा रखता है। लेकिन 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 उसके एक बार सब्जेक्ट आप सिलेक्ट करना, चेक करो, देखो एक बार कि सब्जेक्ट कौन कौन से हैं, कौन से स्ट्रीम में वो लाइक कर रहे हैं, जब भी मैं सिलेक्ट कर पाऊंगा कि आर्ट्स लूं, Commerce लूं, Science लूं। ठीक है, क्लियर हो गया हमारा।
पहला पॉइंट क्लियर हो गया आपको, केस वन, बढ़िया अच्छी तरह समझ में आ गया। मुझे पता है थोड़ी सी बोरिंग सी लगी वीडियो, बट क्या है कि इसमें ना सबसे बड़ी डिफिकल्टी होती है आपकी लाइफ की। आपकी लाइफ 10th के बाद इलेवेंथ में क्या लेने वाले हो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क होता है और इसी के बेस पर आपका फ्यूचर डिसाइड होता है हमारा। केस वन क्लियर हो गया। केस टू की बात कर रहे हैं। कोई बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें पता होता है यार भैया पक्की बात है मैं न्यूमेरिकल पोर्शन बहुत अच्छा है ना तो मैं Commerce लूंगा, मेरा थ्योरी पोर्शन बहुत अच्छा है तो मुझे आर्ट्स लेनी है, मुझे भैया बायो में इंटरेस्ट है तो मुझे पीसीबी लेनी है। तो ऐसे ऐसे बच्चे क्या होते हैं, बच्चे ऐसे होते हैं सब्जेक्ट वाइज लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि आफ्टर ट्वेल्थ क्या करना है। तो उन बच्चों को हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करना मैं कि वो एनालाइज करें कि क्या करें। देखो मान लो फॉर एग्जांपल आपको ये पता है, मान लो आपको Science लेनी है, आपने लिए पीसीबी, ठीक है, तो करना है क्या, सबसे पहले काम आपको ये करना है कि गूगल पर आपको सर्च करना है पीसीबी में जितने भी कोर्स आते हैं वो सिलेक्ट करनी है। जितने भी कोर्स आते हैं, बहुत सारे कोर्स हैं हमारे पीसीबी में, वो सारे कोर्स देखने हैं, एक पेज पर लिख लेना और फिर इतना है कि उसमें से कौन कोर्स ऐसे हैं जो आपको अट्रैक्टिव लगते हैं, जो आपकी समझ में अच्छे आ रहे हैं, वो कोर्स एक शॉर्टलिस्ट कर लेना। आप तीन से चार कोर्स आप सेलेक्ट कर लेना। जैसे तीन से चार कोर्स आपने सेलेक्ट कर लिए, काम बहुत इजी हो गया आपके लिए। तीन से चार कोर्स आपने सेलेक्ट कर लिए, अब करना क्या है, आपको वो बंदे ढूंढने हैं जो आपने तीन से चार कोर्स सेलेक्ट करे जिन्होंने वो कोर्स कंप्लीट किया हुआ है। चाहे भैया हो, दीदी हो, ताऊ हो, मामा हो, उससे मतलब नहीं है। आपको जाकर पूछना है कि भैया आपने अच्छा ये कोर्स किया हुआ है तो इसमें क्या होता है क्या नहीं होता। अच्छा ये कोर्स है बताना जरा, इसमें क्या होता है क्या नहीं होता, आपने कोर्स कंप्लीट किया हुआ है तो आपको अच्छी नॉलेज होगी, इसमें क्या होता है क्या नहीं होता। तो इसके बिहाफ पर आपको समझ में आ जाएगा कि ये लेवल मेरे हिसाब से है या नहीं है। क्लियर हो गया, समझ में आ गया? मैंने क्या बोला आपको, सबसे पहले अगर आप Science ले रहे हो तो पीसीबी ले रहे हो, फॉर एग्जांपल पीसीबी लिया तो गूगल पे आपको सर्च करना है, जितने भी कोर्स होंगे एक पेज पे लिख लेना, एक पेज पे आप लिख लेना। लिखकर क्या है, जैसे हम लिख लिया फिर क्या है, यहां से शॉर्टलिस्ट करना, तीन से चार कोर्स आप सिलेक्ट करना। तीन से चार कोर्स आपने सिलेक्ट करने बाद करना क्या है, जैसे तीन से चार कोर्स आप सिलेक्ट कर लिए फिर आपको वो तीन से चार बंदे ढूंढने हैं जिन्होंने ये कंप्लीट किया हुआ है, कंप्लीट कोर्स करे हुए हैं, उनसे पूछना है कि सर इसमें क्या होता है, सर इसमें क्या है क्या नहीं है, उनसे पूरी नॉलेज लेनी है। नॉलेज लेने के बाद क्या है, फिर आपको शॉर्टलिस्ट करनी है एक कोर्स जो आपका फ्यूचर प्लान हो पाएगा। क्लियर हो गया, समझ में आ गया आपको? अब बात कर रहे हैं हम जरा लास्ट टॉपिक की बात कर रहे हैं। इससे पहले एक, एक और एग्जांपल देता हूं आपको इसमें ही। मान लो Science से बच्चे नहीं हो, आप हो आर्ट्स वाले बच्चे हो, ठीक है, आपने आर्ट्स ली हुई है, करना क्या है, कुछ मत करो, सीधा गूगल पे आप जाओ और देखो क्या है क्या नहीं है। सबसे पहले कोर्स होंगे, कोर्स की पूरी लिस्ट देखो। मान लो 12 कोर्स आ रहे इसमें, आर्ट्स आपने ली है, आर्ट्स में गूगल पे आपने सर्च करा, 12 कोर्स निकल रहे हैं, तो 12 में से देखो कि आप कौन कोर्स ऐसे कर सकते हो जो आपसे हो सकते हैं। 3 से 4 कोर्स आप सेलेक्ट कर लेना, 3 से 4 कोर्स आप शॉर्टलिस्ट कर लेना। जैसे ही आपने 3 से 4 कोर्स आपने शॉर्टलिस्ट कर लिए, आपने जिन कोर्स सेलेक्ट किया है 4 कोर्स, उन बंदों ढूंढना है जिन्होंने ये कंप्लीट किया हुआ है, उनसे आपको उनसे आपको रिपोर्ट रेडी करनी है, देखना है कि क्या आप कर पाओगे नहीं कर पाओगे। फिर 3 से 4 कोर्स में से एक कोर्स आपको सिलेक्ट करना है। जब आपने 3 से 4 बंदों से पूछा कि मैम ये कोर्स मैम सही है नहीं, मम्मी दादी ताऊ मामा ये बताओ ये सही है नहीं ये वाला कोर्स, अच्छा आपने किया हुआ ना, आप बताओ क्या नॉलेज है आपको, नॉलेज सही है बताओ सर। आप देखा अच्छा ये चीजें है, लिख लिए पेज पर, ठीक है ठीक है सर, इसमें ये इसमें ये इसमें ये है। जैसे ही मालूम पड़ गया उसे शॉर्ट लिस्ट कर लो। शॉर्ट लिस्ट करके क्या है, आप एक कोर्स सेलेक्ट करोगे और पक्का जो आपने सेलेक्ट किया है वो बहुत बढ़िया कोर्स हो रहा, आपके इंटरेस्ट वाला कोर्स हो रहा, आपकी अंदर फीलिंग होगी ये कोर्स कंप्लीट करने की। क्योंकि शॉर्टलिस्ट करना बहुत जरूरी है। आप उस लेवल पे आ चुके हो कि 10th के बाद करना क्या है क्या नहीं करना। अब बात करें थर्ड केस की, जो वहां केस 3 होने वाला है उसकी हम बात कर रहे हैं। इसमें क्या है, केस 3 हम बात कर रहे हैं आफ्टर 12 करना क्या है उन्हें पहले से पता है, सब्जेक्ट पहले से पता है, यानी हम बोल सकते हैं कि उन्हें पहले से पता है कि हाँ मुझे तो भैया ये कोर्स करना है तो मुझे ऐसे ही करना है पक्का। जैसे मैं इसमें एग्जाम्पल ले सकते हैं कि मान लो कि आफ्टर 12th में करना क्या है, मुझे बीटेक करनी है, तो बीटेक करना क्या पड़ेगा मुझे, सीधा सब्जेक्ट क्या होगा हमारा पीसीएम, पीसीएम मैंने सेलेक्ट किया और सीधा मैं बीटेक के लिए एलिजिबल हूँ। यानी उनको पहले से पता होता है कि आफ्टर 12 में ये करना है, सब्जेक्ट मुझे ये सिलेक्ट करना है। क्लियर हो गया। तो ये मैंने रफली फिगर दे दिया जिससे कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो पाए। अब अगर आप चाहते हैं कि आर्ट्स में, Commerce में और Science में कौन से कोर्स आते हैं उससे मैं डिटेल्स तो कमेंट सेक्शन में बताइए आप मुझे, मैं उससे लिए एक बड़ी सी वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर हो पाए कि आर्ट्स में ये कोर्स आते हैं, Commerce में ये कोर्स आते हैं, Science में ये कोर्स आते हैं, जिससे कि आपके सारे कंफ्यूजन एकदम क्लियर हो पाए। Thank you so much watching video. अगर वीडियो पसंद आई तो ग्रुप में शेयर करना मत भूलना, और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल विजिट करो सब्सक्राइब करके बेल प्रेस करना। Thank you so much, bye bye, शब्बा खैर।